Dosto Aaj Ki Is Video Me हम बात करेंगे PM रोजगार लोन योजना के बारे में। ये सरकार की एक ऐसी योजना है जिसमें वैसे तमाम बेरोजगार युवा हैं जो अपना रोजगार करना चाहते हैं, वैसे लोगों को सरकार ये लोन प्रोवाइड करती है। ये लोन जो राशि है 5 लाख रुपए से लेकर 50 लाख रुपए के बीच होती है। जिस प्रकार की आप उद्योग लगाना चाहते हैं, जिस प्रकार की आपकी प्रोजेक्ट होगी, उस बेस पे आपको ये लोन राशि दी जाएगी। खास बात ये होता है कि इस लोन में जो भी पैसा आपको मिलता है उसका 35% अनुदान आपको दे दी जाती है, बाकी बची हुई 65% पैसा आपको चुकानी पड़ती है। यानी आपको अगर 1 लाख रुपया अगर मिलता है तो आपको 65,000 रुपये ही चुकानी होगी और बाकी 35,000 रुपये सरकार आपको माफ़ करेगी। तो इसमें कैसे आप आवेदन करेंगे, कौन कैंडिडेट आवेदन कर पाएगा, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस video में समझाई जाएगी। इसलिए इस video को अंत तक देखिए ताकि सारी जानकारी आपको समझ में आ पाए। सारी जानकारी हमारे official website online update S T M dot in पे भी उपलब्ध कराया दी गई है। यहाँ पर सरकारी योजना में आपको मिलेगा P M E G P loan apply online 2023, जिस पे आप क्लिक करेंगे, हो सकता है कुछ दिन बाद ये video देखे तो यहाँ पर जो आपको सर्च का बॉक्स मिलता है जिसमें आपको लिखना है P M E J P loan, आपको लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे ही आप इतना लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने यह आर्टिकल आएगा जिसको आप ओपन कर लीजिएगा, जिसमें सारी जानकारी आपको इसके रिगार्डिंग समझाई गई है कि ये लोन क्या है, कैसे ये लोन आपको मिलेगा, इसके लिए योग्यता क्या होगी, दस्तावेज क्या होगी, वो सारी जानकारी आपको बताई गई है। और इम्पोर्टेंट लिंक में आएंगे तो डायरेक्ट इसका ऑनलाइन अप्लाई का लिंक उपलब्ध करा दी गई, डायरेक्ट आप अप्लाई भी कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले कुछ चीज़ों को समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, तब आप इसके लिए अप्लाई करिए। हम आपको पहले पूरी बारीकी इसके बारे में समझाते हैं, फिर आगे की प्रोसेस हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा जिसको क्लिक करके आप इसको पहले रीड आउट कर लीजिए, फिर आप अप्लाई करिए। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम यानी P M G P Y जो योजना है, जो हमने अभी आपको बताई, इस योजना के साथ आप जुड़कर अपना जो उद्योग है उसमें निर्माण का काम आप कर सकते हैं। इसके लिए पात्रता क्या होगी वो समझिए। जो आवेदक अगर बेरोजगार है, वो किसी भी प्रकार की रोजगार करना चाहते हैं तो उनका जो उम्र है 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें ये भी बताया गया कि इसमें आवेदन करने के लिए आपका आय सीमा ये ज़रूरी नहीं है कि आप इनकम कर रहे हैं तभी आपको इसका लाभ मिलेगा, ये ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं बिना इनकम वाले लोग भी। इस लोन के लेने के लिए आपकी जो न्यूनतम योग्यता होगी 8वीं पास होगी, 8वीं उत्तीर्ण उम्मीदवार इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। विनिर्माण क्षेत्र में यहाँ पर बताया गया कि 10 लाख रुपए जो लोन है आपको मिल सकता है। वो इस सेवा क्षेत्र में अगर आप किसी भी प्रकार के सर्विस उपलब्ध कराते हैं तो उस केस में आपको पाँच लाख रुपए तक की जो सहायता राशि है वो आपको मिल पाएगी। साथ ही एक चीज़ ध्यान रखेंगे, मौजूदा इकाइयों सहायता के पात्र नहीं होंगे। कहने का मतलब है कि जो लोग अगर किसी भी प्रकार के रोजगार पहले से कर रहे हैं तो वो इसके लिए पात्र नहीं होंगे, वो ऐसे उम्मीदवार आवेदन नहीं करेंगे। ये उनके लिए जो बिल्कुल नए सिरे से किसी भी प्रकार के रोजगार उत्पन्न करना चाहते हैं और चाहते हैं कि रोजगार करके कोई उद्योग लगाए जिसमें हम अपने जैसे पाँच दस ऐसे लोगों को भी काम दे, वैसे लोगों के लिए इसको लाया गया है माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा। अब इसके लिए कितना सहायता मिलेगा उसकी भी जानकारी दी गई है कि इसके लिए देखिए विनिर्माण क्षेत्र के लिए 50 लाख रुपए तक आपको जो बैंक द्वारा ऋण जो है उपलब्ध कराई जाएगी। वही अगर किसी भी प्रकार की आप सर्विस उपलब्ध कराते हैं, उस प्रकार के काम करेंगे तो आपको 20 लाख रुपए तक जो है सहायता राशि आपको मिलेगी। कुल परियोजना लागत का जो 35% राशि है वो सब्सिडी के रूप में आपको आ, सरकार माफ़ करेगी। और कोई रोजगार अगर आप करेंगे तो उसमें आपकी योगदान भी होनी चाहिए। ये नहीं कि सरकार आपको पैसा देगी उसी से आप काम करेंगे, उसमें आपका पैसा का भी योगदान पाँच से दस प्रतिशत होगी, तब आप इसके लिए आवेदन करेंगे। और क्लियर बताया जा रहा है कि वित्तीय सहायता केवल नए जो योजना है या जो नई उद्योग है उसके लिए आपको मिलेगा, ये नहीं कि पुराना आपका जो होगा उसके लिए मिलेगा। इसके अलावा भी कई सारी योजनाएं सरकार द्वारा इसके तहत चलाई जाती है, उसके बारे में भी जानकारी दी गई कि विनिर्माण क्षेत्र के लिए एक करोड़ रुपए तक भी आपको मिलेंगे। इसके बाद बताया गया कि सेवा क्षेत्र के लिए पच्चीस लाख रुपये अधिकतम है और बताया गया कि परियोजना लागत का पंद्रह प्रतिशत सब्सिडी है। तो ये आपने सारी जानकारी समझा। अब इसके लिए आवेदन करने के लिए इनका जो Website दिया गया है, इस Website पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसका लिंक हमने डायरेक्ट video डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दिया है, जिस पर क्लिक करके आप सारी जानकारी को समझ लेंगे। इस लोन के लेने के लिए आपकी जो योग्यताएं हैं हमने बताया, और इसके लिए कुछ आवश्यक दस्तावेज है जिसकी पूर्ति करनी होगी, तब आप इसके लिए आवेदन करिए। जैसे जो उम्मीदवार आवेदन करेंगे उनको सबसे पहले एक पासपोर्ट साइज फोटो रेशन का होगा, योग्यता कम से कम आठवीं पास का प्रमाण पत्र देना होगा, परियोजना मतलब कि आप जिस भी प्रकार के उद्योग लगाना चाहते हैं उसका एक रिपोर्ट आपको बनवानी होगी। उसके अलावा परियोजना एक आपको इस प्रकार का जो सर्टिफिकेट है उसको भी आपको तैयार करवानी होगी, जो आपके जो ग्रामीण या शहरी क्षेत्र से होंगे वहाँ के जो जनप्रतिनिधि है उनके द्वारा ये आपको भरना होगा, तब जाकर आप इसके लिए डायरेक्ट आप आवेदन करेंगे। ये सभी दस्तावेज इसमें आपको अपलोड करने पड़ेंगे, तब आपको इसका जो पैसा है वो लोन की जो राशि है आपको मिलेगी। तो ये इसका कंप्लीट प्रोसेस था। अगर आप कमेंट करेंगे तो इस पे हम नेक्स्ट video जब लाएंगे जिसमें लाइव आपको अप्लाई करके दिखाएंगे कि इस योजना का लाभ आप कैसे ले सकते हैं, हम आपको अप्लाई करके आपको दिखाएंगे। हमने सारी जानकारी ऑलमोस्ट इसके बारे में बताया, फिर भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप चाहें तो खुद से भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।